किसी भी पर्सन के रिज्यूमे के अलावा उसकी ह्यूमन साइकोलॉजी को कैसे स्टडी करना है, उसके आईक्यू लेवल को कैसे चेक करना है, उसको ये कैसे समझना है कि ये पर्सन हमारे ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेस्ट है। उस दिन आपके माइंड पर एक ऑब्स्टेकल लग जाएगा, एक फुल स्टॉप लग जाएगा, उसके बाद कभी आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। आगे बढ़ने का एक ही नियम है। सबसे पहले हम बात करते हैं Learning Pyramid के बारे में। अभी Learning Pyramid क्या है? किसी भी चीज को सीखने के लिए ना हमें हमारी योग्यता पता होना जरूरी है, या जो व्यक्ति उस कंटेंट को डिलीवर कर रहा है ये पता होना चाहिए कि उसमें से कितना परसेंट हमारे माइंड में जाने वाला है। तो बात करते हैं Learning Pyramid के बारे में। अच्छा, कितने लोग हैं जो जनरली मूवीज देखते हैं हफ्ते में, महीने में या तीन महीने में एक बार? चलो साल में भी गिन लेते हैं। यस, आपका फेवरेट सॉन्ग बताएं जो आपने फिलहाल कुछ दिनों की मूवीज में देखा सुना हो, फेवरेट जो सबसे भाई ये गाना सुनते ही तो मेरे माइंड ना एकदम रिलैक्स हो जाता है और ऊर्जा जो है मल्टीप्लाई हो जाती है। यस, आप बताएं। <laughs> मैं पल दो पल का शायर हूं, पल दो पल मेरी, हाँ। फिर आगे आप देखो, मैं एक इंपॉर्टेंट बात कर रहा हूं। आपने अपना फेवरेट बताया था ना, पक्का सबसे अच्छा पसंद गाना ना ये आपको? ग्रेट। मैं पूरे विश्वास के साथ कहता हूं, जिस जिसने अपना फेवरेट गाना बताया ना, उसमें से 90% लोगों को गाना पूरा याद नहीं होगा। That is what retention in mind. आपकी सबसे फेवरेट चीज आपको याद नहीं है पूरी, तो सोचो आप एक ट्रेनिंग अटेंड कर रहे हैं जो आपकी फेवरेट नहीं है, इसे मैं फेवरेट बनाऊंगा, आपकी फेवरेट नहीं है, इसे मैं फेवरेट बनाऊंगा, पूरा प्रयास करूंगा। 24 घंटे के एक रिसर्च हुआ, लोगों के ट्रेनिंग के साथ में एक रिसर्च हुआ, उसमें average retention rate after 24 hour calculate किया गया कि एक व्यक्ति को कितना परसेंट हमेशा याद रहता है केवल अगले 24 घंटे बाद भी। तो 5% अगर कोई लेक्चर के रूप में डिलीवर कर रहा है, अगर मैं यहां खड़े होकर एक नेता की तरह केवल माइक एक जगह लगा के बोलता रहूं ना, तो 20 मिनट बाद आपको कुछ भी याद नहीं रहेगा उसमें। हो सकता है कोई एक फेवरेट लाइन आपको पिंच कर जाए, आपको क्लिक कर जाए, वही आपको याद रहेगी। दूसरा जो है 10%, और वो होता है रीडिंग से, क्योंकि रीडिंग में आप खुद इन्वॉल्व हुए हैं। सुनने में किसी व्यक्ति ने आपके कान में वो लेक्चर डाला है, आप मैं अपनी वॉइस से डिलीवर किया है, आप उसको माइंड में रिसीव कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन जब आप रीडिंग करेंगे तो 10% रिटर्न रहेगा आपके पास, 10% सिर्फ। लेकिन यही बात ऑडियो विजुअल के माध्यम से करें, जैसे मैंने आपको पिरामिड ये दिखाया है ना, आपके माइंड में अगर आप आंखें बंद करोगे तो पिरामिड दिखाई देगा। हो सकता है आप चेक कर लीजिए, आप आंखें बंद करो आपको यही पिरामिड दिखेगा, लेकिन क्या लिखा हुआ ये नहीं दिखेगा इसमें, क्योंकि अभी माइंड ने वो रिकॉल नहीं किया है। तो रिकॉल करने में समझिए 20% काम करेगा ऑडियो प्लस विजुअल। जो बात मैं यहां से बोल रहा हूं आप उसको सुन भी रहे हैं, उसको फील भी कर रहे हैं और विजुअल के माध्यम से उसको देख भी रहे हैं। फाइन। उसके बाद में 30% रिटेन रहेगा जब आप डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे। और आप ध्यान रखिए, आपके मेडिकल साइंस में सबसे ज्यादा थ्योरेटिकल समझाने के बाद, प्रैक्टिकल वीडियोस दिखाने के बाद उसका डेमोन्स्ट्रेशन कराया जाता है। कोई भी ट्रीटमेंट होता है उसको प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन जब तक आप नहीं करेंगे तब तक आप एक्सपर्ट डॉक्टर या अपने फील्ड के मास्टर्स नहीं बनेंगे। यस और नो?
और वही बात जब ग्रुप डिस्कशन में करते हैं, ध्यान रखिए ये मैंने वीडियोस में देखा है, डॉक्टर को जब किसी ऑपरेशन को सिखाते हैं सर तो ग्रुप में सिखाते हैं। एक पहली बात तो नंबर ऑफ बॉडीज कम है, तो एक बॉडी के साथ चार पांच डॉक्टर का पूरा ग्रुप होता है, उनको डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाते हैं, फिर उनको ग्रुप डिस्कशन के लिए छोड़ देते हैं कि अब इस पर डिस्कस करो। तो डिस्कशन जब हम जिस किसी चीज पर करते हैं तो वो फिफ्टी परसेंट रिटेन रहती है हमारे माइंड में, क्योंकि हमने उस पर अपने विचार रखे हैं, उस पर बातचीत की है। उसके बाद सेवेंटी फाइव परसेंट रिटेन रहता है प्रैक्टिस से। जितनी ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे किसी भी फील्ड में, उतनी ज्यादा आप एक्सपर्ट हो जाएंगे। आपको अचानक कोई रात को उठा दे तो आप रात को उठ के भी वो काम कर सकते हैं। डॉक्टर्स के लिए कोई एक बड़ा टिपिकल टास्क नहीं है रात को तीन बजे किसी ने उठाया ऑपरेशन करना है कि अभी तो मुझे अपनी एनर्जी में आना पड़ेगा, वो सोते सोते भी कर ही देंगे ऑपरेशन परफेक्ट, क्योंकि उनके माइंड ने उस चीज को रिकॉल कर लिया, पूरी बॉडी उससे अलाइंड हो गई है, उनको पता है कि किस चीज का क्या सोल्यूशन है। फाइन। और नाइंटी परसेंट रिटेन रहता है जब वही बात आप किसी और को समझाते हैं। इसीलिए मेडिकल साइंस में जब डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं तो डेमोन्स्ट्रेशन के बाद उनको ग्रुप डिस्कशन के लिए छोड़ देते हैं कि आप इस पर डिस्कस करो, और उसके बाद में <clears throat> इसकी प्रैक्टिस करो खुद, एक एक करके एक एक करके सभी ट्रीटमेंट को दोबारा चेक करो। आजकल तो सिंथेटिक बॉडीज आ रही हैं सर, रबर केमिकल्स की बनी हुई, तो उस पर प्रैक्टिस करते हैं तो मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। ठीक यही बात फिर क्या कहते हैं कि इनमें से किसके पास बेस्ट सॉल्यूशन है ग्रुप डिस्कशन में, उसको आप आपस में डिस्कस करो। और जब आपस में डिस्कस करते हैं तो एक दूसरे को हम सिखा रहे होते हैं, तो हम नाइंटी परसेंट रिटेन करते हैं। ये सिर्फ चौबीस घंटे की बात है। अगर आप इसकी प्रैक्टिस कर लें तो ये सेम रिटेंशन पूरी लाइफ आपके साथ काम आती है। आप तीन महीने भी अगर चले ना ना उसके बाद जब खड़े होकर चलेंगे तो आप आसानी से चल पाएंगे। एक व्यक्ति जो स्विमिंग करता है, साल में कुछ ही महीने स्विमिंग पूल खुलता है, लेकिन उसके बाद जब अगले साल फिर स्विमिंग करता है दोबारा सीखनी नहीं पड़ती। दस साल बाद भी स्विमिंग करेगा, हो सकता है स्टेमिना ना हो, ज्यादा लंबा ना तैर सके, लेकिन वो आसानी से तैर सकता है। स्टेमिना बिल्डअप करने में उसको टाइम लगेगा। तो जितनी ज्यादा जिसकी प्रैक्टिस होगी उतना ज्यादा आप एक्सपर्ट होगे। कोई भी डिवीजन हो, जैसे डिजिटल marketing है, हो सकता है एक ऑपरेशन करने वाला डॉक्टर भी खुद डिजिटल कर सकता है, एक टेलीकॉलिंग का पर्सन भी डिजिटल marketing कर सकता है, पर डिजिटल marketing का जैसे काम कर सकता है वो twenty four hour eight hours per day के हिसाब से वो डिजिटल पर काम कर रहा है, तो उससे बेस्ट डिजिटल marketing कोई और नहीं कर सकता। हो सकता है किसी का इंटरव्यू लेना है तो आ, सर को मैंने बोला जिन्होंने गाना गाया था अभी, कौन सा वाला सर? हाँ हाँ, मुझे लगा बदल देंगे अब। अच्छा, मैं पल दो पल का शायर हूं, इनसे कहा सर इंटरव्यू लेना है, कहते मैं ले लूंगा। लेकिन जो एक्सपर्ट बैठे हैं उन्हें पता है कि किसी भी पर्सन के रिज्यूमे के अलावा उसकी ह्यूमन साइकोलॉजी को कैसे स्टडी करना है, उसके आईक्यू लेवल को कैसे चेक करना है, उसको ये कैसे समझना है कि ये पर्सन हमारे ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेस्ट है, क्योंकि एकेडमिक क्वालिफिकेशन तो सबकी सेम होंगी ज्यादातर, है ना। एमबीबीएस का मतलब MBBS qualification, but he is expert और नॉट, तो हम टीचिंग के माध्यम से समझते हैं। Learning Pyramid हमें ये बात बताता है कि अगर हम अपने अंदर ये देख लें कि किसी भी बात को हम कैसे समझ रहे हैं।
तो शायद हम उसकी रिटेंशन ज्यादा कर सकते हैं, और जितनी ज्यादा रिटेंशन होगी उतनी ज्यादा आपकी काबिलियत बढ़ेगी, और जितनी ज्यादा आपकी काबिलियत बढ़ेगी उतना बेटर आप परफॉर्म करेंगे। कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके सामने कोई सात साल से काम कर रहा है और आप तीन महीने से कर रहे हैं, तो आप उससे आगे नहीं निकल सकते। निकल सकते हैं बशर्ते आप अपनी योग्यता में इजाफा करने के लिए तैयार हो। उसके लिए एक ही चीज की जरूरत है और वो है learning attitude, positive learning attitude. बहुत सारे लोगों के मन में पता है क्या बात है, अब मुझे सब कुछ आता है, कोई मुझे कुछ नहीं सिखा सकता। और जिस दिन आपके माइंड में डेफिनेशन आ गई ना, उस दिन आपके माइंड पर एक ऑब्स्टेकल लग जाएगा, एक फुल स्टॉप लग जाएगा। उसके बाद कभी आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। आगे बढ़ने का एक ही नियम है, I want to learn. The more you learn the more you earn. The people focus for earning but they don't focus on learning. जो भी व्यक्ति लर्निंग पर फोकस करेगा वही अर्निंग में आगे पहुंच पाएगा। फाइन। तो Learning Pyramid हमें बताता है कि हमें फाइव परसेंट लेक्चर के थ्रू, टेन परसेंट रीडिंग के थ्रू, ट्वेंटी परसेंट ऑडियो विजुअल्स के through, thirty percent demonstration, fifty percent group discussion, seventy five percent practical practice by doing and ninety percent teaching other. ये पिरामिड आप अपने माइंड में फीड कर लें, अपनी डायरी में नोट कर लें और अपने लाइफ के जिस एस्पेक्ट पर बात करना चाहें, जिस हॉबी पर बात करना चाहें, जिस प्रोफेशन पर बात करना चाहें, सभी पर लागू होता है, क्योंकि ह्यूमन साइकोलॉजी के ऊपर लागू है, किसी पर्टिकुलर प्रोफेशन के लिए नहीं।